नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सुबह उठकर ये दो काम शाम तक कर लें, पाँच किलो चर्बी आपकी कम हो जाएगी इससे। जी हाँ दोस्तों, हम में से ऐसे कितने लोग हैं जो वज़न तो घटाना चाहते हैं लेकिन डाइटिंग करने का टाइम नहीं है, या फिर सुबह सुबह दौड़ने में आलस आता है। सुबह नाश्ते में पराठे बनाना तो आसान लगता है, पर अगर कुछ हेल्दी बनाना पड़े जैसे कि दलिया, ओट्स, तो एक मुश्किल काम लगता है। फिर सारा दिन तो घर से बाहर होते हैं, बिजी रहते हैं, तो वज़न घटाने का टाइम कहाँ मिलेगा। अगर आप भी इसी चक्रव्यूह में फंसे हैं तो आज आपको बताते हैं कि सुबह की छः अच्छी आदतें जिन्हें अगर आपने अपना लिया तो आप जल्दी ही आसानी से अपना वज़न घटा सकते हैं। आइए जानते हैं कौन-कौन सी वो आदतें हैं। जी हाँ, दिन की शुरुआत गुनगुने पानी से करें। सबसे पहले जैसे ही आप अपने बिस्तर से उठते हैं, सीधा किचन में जाइए और एक गिलास गुनगुना पानी आराम से धीरे-धीरे पीजिए। गुनगुना पानी पीने से आपके शरीर के टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं, जिससे आपके शरीर को चर्बी घटाने में सहायता मिलती है और तेज़ी से वजन कम होता है। सुबह की चाय पीने की बजाय गर्म पानी में नींबू और शहद लेना शुरू कर दें। चाय से कोई फ़ायदा नहीं मिलता है, इसलिए सुबह गुनगुने पानी में नींबू का रस और शहद लेना शुरू करें। यह नींबू पानी आपके शरीर को डिटॉक्स करने का कार्य करता है, आपके शरीर में फैट जमा नहीं होने देगा, जिससे आपका वजन कम होता है। इसे नियमित लेने से आपके पाचन क्रिया अच्छी होगी और आप पूरा दिन एक्टिव महसूस करेंगे। सुबह की धूप भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होती है। इससे हमारी बॉडी को विटामिन डी मिलता है और हमारी हड्डियाँ मजबूत होती हैं और स्वस्थ रहती हैं। अगर हर रोज़ आधा घंटा सुबह की अच्छी धूप लेते हैं तो आपको मेटाबॉलिज्म भी अच्छा रखने में मदद मिलेगी। अगर आपको सारा दिन एक ही कमरे में बैठकर काम करना पड़ता है तो सुबह की धूप ज़रूरी है। कुछ देर धूप में बैठकर वहीं पर योगा लें या फिर मेडिटेशन करें। हर रोज़ कम से कम पंद्रह मिनट से आधा घंटा पैदल चलना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि टाइम की कमी है तो आधा घंटा जल्दी उठें, इससे अपने रूटीन का हिस्सा बनाएं। जो ताज़ी हवा और ऑक्सीजन आपको सुबह के समय मिलेगी वह शाम को नहीं मिल सकती है। सुबह हरी घास पर चलने से भी शरीर को बहुत फ़ायदा मिलता है। सुबह का नाश्ता आपके दिन का सबसे अहम हिस्सा है। आप कितनी भी व्यस्त हों, अपना ब्रेकफास्ट कभी भी मिस न करें। यह भी ध्यान रखें कि वज़न घटाने के लिए कम खाना कोई सल्यूशन नहीं है, बल्कि हेल्दी खाना सॉल्यूशन है। जी हाँ, आपके नाश्ते में प्रोटीन की मात्रा बहुत अच्छी होनी चाहिए। नाश्ते में आप ओट्स ले सकते हैं या ब्रेड या सैंडविच, दलिया, उपमा, कुछ भी ले सकते हैं, शकरकंदी, सेब, पपीता, केला इत्यादि, जिसमें प्रोटीन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर दूध लेना है तो आप दूध में चीनी ना डालें। जी हाँ, आप दिन में कितनी कैलोरी ले रहे हैं इसका भी ध्यान रखें। हर रोज़ ध्यान दीजिए कि आप क्या खा रहे हैं और वह आपके लिए कितना सही है। अगर आप सुबह से ही इसका ध्यान रखेंगे तो पूरे दिन की आप प्लानिंग कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपको वजन कम करने में और नियंत्रित करने में फ़ायदा मिलेगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।